किसानों मजबूर विरोधी नीतियों, MSP सहित किसानों की अन्य मागों को लेकर 25-27 नवंबर तक देश के हर राज़ की राज़धानी में तीन दिवसी धरना प्रदर्शन किया जाएगा। किसानों के लेकर 14 अक्तूबर को राजस्तरिय कौनवेंशन डोईवाला में होगा, जहां भविश की राजनीति पर चर्चा होगी। के प्रदेश संयोजा के गंगाधर नोटियाल ने कहा कि केंदर की किसान वा मजदूर विरोधी नीतियों और MSP सहित किसानों के अन्य मागों को लेकर 25-27 नवंबर तक देश के हर राज़्य की राज़धानी में सभी मजदूर यूनियन एवं संयोक्त किसान मोर्चे के बैन होगा तीन दिन 26 27 28 नोंगर उसकी तैयारी के लिए हम चार तारी की इस चो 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 तारी को यह बैठक दोनुस संयोजा कर रहे हैं और जो संपन कराएंगे जो प्रांती दोनुस वाला है यह आज बैठक की अध्वश्यता करते हुए ताजेंदर सिंग ताज ने कहा कि यह डोईवाला संयोक्त किसान मोर्चा का सवभाग्य है कि संयोक्त किसान मोर्चा राजस्तरी कन्वेंशन डोईवाला में होगा उन्होंने राजस्तरी नेताओं को अश्वस्त करते हुए कहा कि डोईवाला में होने वाले कन्वेंशन को ह अखिल भारती किसान सभा के जिलाद्धष दलजीत सिंग ने कहा कि 14 अक्टूवर को होने वाले राज्य कनवेंशन से उत्राखंड के साथ साथ दहरा दून और डोईवाला के किसानों को भी मोर्चे को मजबूत करने का मौका मिलेगा किसान नेता गौरव चौधरी ने कहा कि डोईवाला में होने वाले कनवेंशन की हम पुर्जोर तैयारी करेंगे आप देख रहे हैं डखल्यूर